Hello guys, good morning. कैसे हैं आप सब लोग? आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज की शुरुआत करती हूँ मैं सुबह की एक झलक से। तो देखिए, ये बोतल ब्रश का पेड़ था हमारे घर के सामने, तो इसको भी मैंने वीडियो में ले लिया है। आई होप आप लोगों को अच्छा लगेगा। तो देखिए, बहुत ही सुंदर पेड़ है। और मैं बना रही हूँ आज ब्रेकफास्ट में namkeen daliya. तो देखिए, मैंने सबसे पहले कुकर में दो चम्मच घी डालूँगी मैं। घी से इसका टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है और बहुत ही हेल्दी होता है शरीर के लिए। तो देखिए, आप लोग ज़रूर ट्राई करना एक बार। और अब मैंने इसमें ऐड कर दिया एक तेज़पत्ता और एक टीस्पून जीरा। namkeen daliya सच में बहुत ही टेस्टी होता है, दूध के दलिया से भी अच्छा लगता है ये। और जो मैंने इसके लिए सामग्री तैयार करी है वो ये है। तो देखिए, मैं अब इसमें ऐड करूँगी हरी मिर्ची। और मैंने दो छोटे आलू कट कर रखे थे, छील के रखे थे। तो अब मैं इसमें ऐड करूँगी ये। आप लोगों को जो भी सब्ज़ी पसंद हो आप वो डाल सकते हो इसमें। तो मैंने इसमें आलू डाले और थोड़ा सा इसको भून लूँगी मैं। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी टमाटर। तो आप लोगों के पास जो भी चीज़ें अवेलेबल हो आप इसमें डाल सकते हो। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी वन टीस्पून नमक और इसे भी भून लूँगी। और अब मैंने एक कटोरी मूंग की दाल भिगोई थी, छोटी कटोरी। तो देखिए, आप लोग भी ज़रूर इस तरह से बनाना एक बार। और एक कटोरी दलिया भिगाई थी, देखिए, तो इसको भी मैंने इसी में मिक्स कर दिया है।
इस तरह से बहुत ही टेस्टी बनता है, खास करके बच्चों के लिए बहुत ही हेल्दी नाश्ता है ये। तो देखिए, एक टीस्पून मैंने इसमें रेड चिल्ली डाल दिया था पाउडर। स्वाद अनुसार आपको जितना चाहे आप लोग डाल सकते हो। और हल्दी भी मैंने इसमें ऐड कर दिया है, देखिए। और थोड़ा ये धनिया पाउडर था। और अब मैं इसे अच्छे से मिला लूँगी। और थोड़ा सा इसमें हम पानी ऐड कर देंगे। देखिए, मुझे तो ये दलिया बहुत ही पसंद है तो मैं इसे बनाती रहती हूँ। ख़ास करके मेरी एक छोटी सी गुड़िया है तो उसके लिए बहुत ही अच्छा बनता है ये और हेल्दी है। और अब मैं इसमें ऐड करूँगी एक लोटा पानी। आप लोग अपने हिसाब से पानी इसमें ऐड कर सकते हो। जिसको अगर पतली पतली बनाना हो तो वो थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा पानी ऐड कर सकता है। तो मैं भी इसे थोड़ा पतला ही बनाऊँगी। तो देखिए मैं इसमें अब लगभग दो सीटी आने दूँगी, उसके बाद देखूँगी कि हमारा दलिया कैसा बना है। तो देखिए दो सीटी आ गई हैं और अब हम देखते हैं दलिया कैसा बना है। तो देखिए हमारा दलिया बनके तैयार है। सच में बहुत ही टेस्टी लग रहा है दिखने में। तो आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना। और अब मैंने इसमें ऐड कर दिया था हरा धनिया। आप लोग इसमें घी का छौंक ज़रूर लगाना क्योंकि ये घी में ही ज़्यादा अच्छा लगता है। और नहीं भी है तो आप लोग रिफाइंड ऑयल वगैरह जो भी है यूज़ कर सकते हो। और अब मैंने इसे निकाल दिया है और इसमें एक चम्मच घी ऐड कर दिया है। तो अगर आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगती हो तो लाइक, कमेंट और जो लोग न्यू हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करना। तो thank you guys, take care, bye bye.